यदि मैं तुमसे पूछूँ कि तुम्हारी पाठशाला तुम्हारे घर से कितनी दूरी पर है तो तुम लोग कहोगे वो लगभग दो किलोमीटर है। तुम्हारा उत्तर एक भौतिक राशि है जिसे दूरी कहते हैं। कई बार ये इससे कितना दूर है अथवा वो उससे कितना दूर है, इस प्रश्न का उत्तर दूरी होता है। दो स्थानों में अथवा दो बिंदुओं में मापा जाने वाला अंतर दूरी है। घर और पाठशाला में दो किलोमीटर की दूरी है। पृथ्वी और सूर्य में एक खगोलीय इकाई की दूरी है और मानव की एड़ी और पैर की उंगली के बीच की दूरी एक फुट है। रोहित और प्रतीक कैरम खेल रहे हैं। रोहित क्वीन को मारने की कोशिश कर रहा है, किंतु नहीं कर पा रहा है। स्ट्राइकर वापस आ रहा है। यदि मैं तुमसे पूछूँ कि स्ट्राइकर कितना हिला है तो तुम दो तरह से उत्तर दे सकते हो। एक ओर से देखें तो स्ट्राइकर ने तय की हुई मार्ग की छोटी छोटी लंबाइयों की सहयोग राशि है और दूसरी ओर स्ट्राइकर के प्रारंभ स्थान और अंतिम स्थान के बीच की सीधी दूरी है। तो कौन सा उत्तर सही है? खैर दोनों। प्रश्न अस्पष्ट है और ये इस पर भी निर्भर करता है कि प्रश्न पूछने वाले ने दूरी अथवा विस्थापन के बारे में पूछा है। यहाँ प्रारंभ स्थान से अंतिम स्थान तक सीधी दूरी विस्थापन है, जबकि स्ट्राइकर ने तय की हुई पूरी लंबाई की सहयोग राशि दूरी है। अब हम इन दोनों शब्दों की सटीक व्याख्या करेंगे। दूरी किसी गतिशील वस्तु द्वारा दिशा का विचार न करते हुए प्रत्यक्ष रूप में तय की गई मार्ग की लंबाई को दूरी कहते हैं। विस्थापन किसी गतिशील वस्तु द्वारा प्रारंभ स्थान से अंतिम स्थान तक पहुँचने के लिए एक ही दिशा में तय की गई न्यूनतम दूरी को विस्थापन कहते हैं। दूरी और विस्थापन दोनों अलग राशियाँ हैं, किंतु वे एक दूसरे से संबंधित है। जब इस काले सिक्के पर स्ट्राइकर से आघात किया जाता है, तब स्ट्राइकर ने तय की हुई दूरी 30 सेंटीमीटर है, जबकि विस्थापन उत्तर दिशा में 30 सेंटीमीटर है।
इस मामले में दूरी का परिमाण विस्थापन जितना ही है।
जब प्रतीक स्ट्राइकर से सफ़ेद सिक्के पर आघात करता है, तब सिक्का कैरम की दीवारों को कई बार टकराता है और उसके मूल स्थान पर आता है। इस मामले में सफ़ेद सिक्के का विस्थापन शून्य है। उसी काल में सिक्के ने तय की हुई दूरी 100 सेंटीमीटर है।
दूरी और विस्थापन इन राशियों की एसआई मापन पद्धति इकाई मीटर ही है। मानक मीटर की व्याख्या अब प्रकाश के वेग के अनुसार की जाती है। एक बटा दो सौ निन्यानवे, सात सौ बयानवे, चार सौ अट्ठावन सेकंड में शून्य स्थान में प्रकाश ने तय की हुई दूरी एक मीटर होती है। रस्तों की दूरी और विभाग के लिए किलोमीटर, कागज़ के आकार के लिए सेंटीमीटर, ये गुणक सामान्यतः इस्तेमाल किए जाते हैं। एक समुद्री मील अब अठारह सौ बावन मीटर का है। जलयात्रा और विमान में समुद्री मील का उपयोग होता है। पृथ्वी से सूर्य की दूरी को खगोलीय इकाई कहते हैं। प्रचंड दूरी के लिए प्रकाश वर्ष ये इकाई भी चुनी जाती है।
सारांश, हमने दूरी और विस्थापन के बारे में बात की। दूरी उस पथ की लंबाई है जो वास्तव में किसी गतिमान वस्तु या व्यक्ति द्वारा तय की जाती है। इसमें दिशा का उल्लेख नहीं होता है। विस्थापन गतिमान वस्तु या व्यक्ति द्वारा तय की गई दूरी है जो एक दिशा में होती है, साथ ही ये मूल बिंदु से अंतिम बिंदु तक की दूरी होती है।
न्यूनतम।
दूरी और विस्थापन की एसआई इकाई मीटर है। चुनौती, क्या आप अपने आसपास घटने वाले ऐसे उदाहरणों को बता सकते हैं जहां दूरी और विस्थापन का मूल्य समान हो? क्या विस्थापन समय से संबंधित है? अपने दोस्तों के साथ इस बारे में चर्चा करें।